किस रासी में धनसक्ती राज योग का निर्मान होने जा रहा है और इस राज योग से किन रासी वालों पर क्या परभाब पढ़ने वाला है हर हर महादे जै भावा विद्धिनाद अब की मार्च महीने में फरवरी के अंत में और मार्च में कुम्भ रासी जो सनी की रासी है इसमें तीन कुरूरग्र एक साथ विराजमान हो रहे हैं तो त्री ग्रही योग जो होता है वह बहुत दिनों के बाद ऐसा सन्जोग लगता है यानि पाँच छो वर्स के बाद त्री ग्रही योग कुम्भ रासी पर बन रहे हैं जो सनी की रासी है तो सनी भी कुरूरग रहा है उस पर मंगल, सुक्र और सनी ये तीनों का जो योग बन रहा है साथ में सुक्र भी है जिससे धन सकती योग का निर्मान हो रहा है इससे तीन रासी वाले के उपर सकारात्मक प्रभाब पढ़ने जा रहा है सनी की ढहिया और साढह साती से जो परिसान हैं जैसे कुम रासी वाले, ब्रिसव रासी वाले और मीन रासी वाले इनके उपर सनी की क्रपा बनेगी शकारात्मक उर्जा बढ़ेगा नकारात्मक उर्जा घटेगा मन में जो असांती है वह समात होगा ब्यापार में बढ़ोत्तरी होगी और धान लक्षमी आकस्मिक योग बन रहा है ब्यापार इनका जो है बहुत अच्छा चलेगा, मान-संवान तो निश्चित बढ़ेगा जो मान-संवान में कमी हो रही है साड़े साती ढहिया के प्रभाव से यानि जब त्रिग्रही योग कुम्वरासी पर बनते हैं तो सनी की कृपा ही होती है नो की कुद्रिष्टी होती है